Maldives को अंदाजा नहीं था कि वो किससे भिड़ रहा है। चीन ने चूरन खिलाया तो मालदीव ने अकड़ दिखानी शुरू कर दी। मालदीव ने अभी तक भारत की दोस्ती देखी थी, लेकिन पहली बार भारत का गुस्सा देख मालदीव के पसीने छूट गए हैं। मालदीव ने जिस तरह से पीएम मोदी और भारत के लोगों का अपमान किया था, अब उसकी कीमत चुकाने का समय आ गया है। आपको यकीन नहीं हो रहा तो ये तस्वीर देख लीजिए। इस काली गाड़ी से निकल रहे शख्स भारत में मालदीव के हाई कमिश्नर हैं। मालदीव के हाई कमिश्नर इब्राहिम सहीब सुबह सुबह भारतीय विदेश मंत्रालय के दफ्तर पहुंच गए। मालदीव के हाई कमिश्नर को बुलाया गया है या वो खुद आए हैं, इससे फर्क नहीं पड़ता। ये सुबह सुबह यहां पहुंच गए, यही दिखाने के लिए काफी है कि इस वक्त मालदीव की क्या हालत है। मालदीव के हाई कमिश्नर भारतीय विदेश मंत्री एस Jaishankar से मिल पाए या नहीं, वो तो थोड़े समय में पता चल जाएगा, लेकिन इब्राहिम सहीब की बॉडी लैंग्वेज और उनके चेहरे पर टेंशन देखकर लग जरूर रहा है कि भारतीय विदेश मंत्री एस Jaishankar ने उनका बढ़िया स्वागत किया है। स्वागत ऐसा कि मालदीव के हाई कमिश्नर चुपचाप आए और चुपचाप निकल गए। बताया जा रहा है कि मालदीव के हाई कमिश्नर जिस तेजी से आए उसी तेजी से उन्हें रवाना भी कर दिया गया। उनकी हालत भी लगभग वैसी थी जैसी कुछ समय पहले कनाडा के हाई कमिश्नर की थी। कनाडा के हाई कमिश्नर भी विदेश मंत्रालय से तमतमाते हुए भाग गए थे। मालदीव अब अलग अलग तरीके से भारत से माफी मांगने के लिए तड़प रहा है। सिर्फ दो दिनों में ही मालदीव को भारी नुकसान होने लगा है। भारत के हजारों लोगों ने मालदीव में अपने होटल रूम्स को कैंसिल कराना शुरू कर दिया है। कई भारतीय लोगों ने अपनी Maldives की फ्लाइट भी कैंसिल करवा दी है। भारत के एक travel agency app easemytrip ने मालदीव की सभी बुकिंग रद्द कर दी है। भारत के कई सेलिब्रिटीज, क्रिकेटर्स, बिजनेसमैन और आम लोगों ने मालदीव की जगह लक्षद्वीप को प्रमोट करना शुरू कर दिया है। भारत के इस पलटवार से मालदीव में हड़कंप मच गया है। अब तो मालदीव के विदेश मंत्री तक माफी मांग रहे हैं। भारत का अपमान करने वाले मालदीव सरकार के तीन मंत्रियों को सस्पेंड कर दिया गया है। मालदीव के पूर्व राष्ट्रपति और भारत के करीबी माने जाने वाले इब्राहिम मोहम्मद सोले ने तो भारत का अपमान करने पर मालदीव की मोइज्जू सरकार को घेर लिया है। मालदीव में इस वक्त भयंकर बवाल मच गया है।